गौतम अडानी आज इंटरनेट पर सबसे लोकप्रिय नाम है, जो अडानी ग्रुप के चेयरमैन है और भारत के एक सेल्फ मेड अरबपति हैं। मुकेश अंबानी और अन्य बिजनेसमैन की तरह उन्हें अपने पूर्वजों की संपत्ति नहीं मिली है, बल्कि उन्होंने अपनी मेहनत के बलबूते आज इतना बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है कि वे भारत की नहीं बल्कि एशिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में नंबर एक पर है। Adani power limited Adani group का एक पार्ट है, जो भारत में सबसे बड़ा निजी थर्मल पावर उत्पादक है। गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में थर्मल पावर प्लांट सहित 12,450 मेगावाट की पावर जनरेशन कैपेसिटी है और गुजरात में 40 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना है। अडानी पावर क्योटो प्रोटोकॉल के डेवलपमेंट के तहत पंजीकृत कोयला आधारित सुपर क्रिटिकल थर्मल पावर परियोजना स्थापित करने वाली दुनिया की पहली कंपनी थी। 2006 में बिजली उत्पादन में एक नए प्रवेश के रूप में कंपनी ने मुंद्रा में अपना पहला पावर प्रोजेक्ट शुरू किया। अदानी ग्रुप के लिए ये पहला अचीवमेंट था। कंपनी के सीईओ से लेकर काम करने वाले कर्मचारियों तक को ये उम्मीद नहीं था कि आने वाले समय में किस तरह से इस प्रोजेक्ट को डेवलप करना है। लेकिन अडानी के पावर प्रोजेक्ट को सबसे बड़ी उड़ान तो तब मिली जब भारत के अंदर बिजली की कमी खेलने लगी। देश के लगभग ऐसे बहुत सारे इलाके थे या फिर ऐसे बहुत सारे राज्य थे जहां पर बिजली की सप्लाई नहीं होती थी और लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। अडानी ने लोगों की इसी समस्या को अपने अवसर के रूप में बदल दिया और धीरे-धीरे अपने पावर प्रोजेक्ट को बढ़ाना शुरू किया। अडानी पावर ने मुंद्रा में 660 मेगावाट जनरेटिंग यूनिट पर आधारित पहले सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी को सिंक्रोनाइज करके इतिहास रच दिया। ये भारत में पहली सुपर क्रिटिकल जनरेटिंग यूनिट है। मुंद्रा पावर प्रोजेक्ट देश में किसी भी बिजली डेवलपर द्वारा अब तक का सबसे तेज प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन है, जो 36 महीनों के लिए सिंक्रोनाइजेशन के लिए स्थापना का रिकॉर्ड पूरा करता है। मुंद्रा प्रोजेक्ट जो सुपर क्रिटिकल तकनीक पर आधारित है, को जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कनेक्शन से वेरिफिकेशन प्राप्त हुआ है। ये यूएनएफसी के तहत सीडीएम प्रोजेक्ट के रूप में रजिस्टर होने के लिए सुपर क्रिटिकल तकनीक पर आधारित दुनिया का पहला थर्मल प्रोजेक्ट है। मुंद्रा के बाद अडानी ग्रुप ने अपने पावर प्रोजेक्ट को फैलाते हुए तिरोदा महाराष्ट्र में 3300 मेगावाट की टोटल कैपेसिटी के साथ 5 यूनिट शुरू की। इस स्थान पर सभी यूनिट सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी की है, जो कोयला आधारित पावर जनरेशन एफिशिएंसी प्रोवाइड करती है। अडानी पावर महाराष्ट्र लिमिटेड भारत के महाराष्ट्र राज्य में सबसे बड़ा कोयला आधारित थर्मल पावर प्लांट है। प्लांट में 660 मेगावाट की अपनी 5 यूनिट के माध्यम से 3300 मेगावाट बिजली पैदा करने की क्षमता है। प्लांट की पहली यूनिट 28 अगस्त 2012 को चालू की गई और बाद में अन्य यूनिट को चालू किया गया। इसके बाद अडानी ने राजस्थान में पावर प्रोजेक्ट की शुरुआत की और यहां पर कबाई में 1320 मेगावाट की प्रोडक्शन कैपेसिटी के साथ एक ही स्थान पर सबसे बड़ा पावर जनरेशन प्लांट स्थापित किया। कर्नाटक में भी अडानी का पावर प्रोजेक्ट मौजूद है, जिसका नाम उडुपी पावर प्रोजेक्ट है, जिसकी कैपेसिटी 1200 मेगावाट की है और ये मंगलोर और उडुपी के बीच येलूर गांव में स्थित है। अपनी बेहतरीन प्रोडक्टिविटी की वजह से इसे साल 2010-11 में भारत सरकार के बिजली मंत्रालय से थर्मल पावर प्रोजेक्ट यूनिट 1 के जल्दी पूरा करने के लिए गोल्ड शील्ड पुरस्कार से सम्मानित किया गया और 2014-15 में प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार से भी।
उडुपी पावर प्रोजेक्ट 90 प्रतिशत बिजली की आपूर्ति कर्नाटक राज्य को और 10 परसेंट पंजाब राज्य को प्रदान करता है। आपको पता होगा कि इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में पावर की डिमांड कितनी तेजी से बढ़ रही है और भविष्य में बढ़ने ही वाली है। इसीलिए इन्वेस्टर का पावर सेक्टर की कंपनियों की ओर आकर्षण एक आम बात है। अडानी पावर भविष्य में 7000 मेगावाट कैपेसिटी से ज्यादा के पावर प्लांट बनाने की तैयारी कर रहा है। अडानी पावर कंपनी गुजरात के गोड्डा में 1600 मेगावाट के ultra super critical thermal power project के कंस्ट्रक्शन पर भी काम कर रही है। अडानी पावर ईपीएमपीएल कंपनी को खरीदने के लिए एनसीएलटी से अप्रूवल ले चुकी है और बहुत ही जल्द भारत के आसपास के पड़ोसी देशों को भी अडानी ग्रुप की तरफ से बिजली की सप्लाई की जानी है। अडानी ग्रुप देश में 1500 ईवी चार्जिंग स्टेशन लगाने के लिए अपने नेटवर्क को बढ़ा रहा है। दोस्तों, अडानी ग्रुप देश के सभी राज्यों में बिजली पहुंचाने का काम कर रहा है। यहाँ तक कि अडानी ग्रुप श्रीलंका के कुछ इलाकों में भी बिजली पहुंचाने का काम कर रहा है। लेकिन गुजरात के अंदर जो गोड्डा पावर प्लांट तैयार किया जा रहा है वो बांग्लादेश के साथ एग्रीमेंट करके तैयार किया जा रहा है। ये पंद्रह हजार करोड़ की लागत से तैयार किया जाएगा। झारखंड भारत में सबसे कम बिजली उपलब्ध वाला राज्य माना जाता है, लेकिन कमाल की बात यह है कि वहां से बिजली बनाकर विदेश भेजी जा रही है। इस प्लांट को लगाने के नाम पर वहां बसे आदिवासियों और स्थानीय लोगों से एग्रीमेंट के तहत जमीन खाली करवाई गई और उन्हें मुआवजा और नौकरी देने का आश्वासन भी दिया गया है। एक दिलचस्प बात यह भी है कि गोड्डा के 1600 मेगावाट की इस पावर प्लांट के निर्माण को ठेका अडानी ने चीन की कंपनी सेपको थ्री को दिया है। झारखंड की पुरानी ऊर्जा नीति में स्पष्ट प्रावधान था कि झारखंड में लगाने वाले और कोयले से चलने वाले किसी भी एनर्जी प्लांट की 25 फीसदी बिजली राज्य सरकार को मिलेगी, जो इसे एक तय दर पर बेच सकती है। लेकिन मोदी जी ने दबाव डालकर इस सरकारी नीति को अडानी के हित में मोल्ड करवा दिया। जब ये पावर प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा तो अडानी पावर प्रोजेक्ट पहले की तुलना में काफी गुना तक बढ़ जाएगा। भारत के लिए सबसे बड़ी गर्व की बात यह है कि आने वाले समय में अडानी ग्रुप बांग्लादेश को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेगा। कुछ समय पहले ही बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना जब भारत दौरे पर आई थी तो इस एग्रीमेंट पर साइन हो चुका था। इसके लिए योजना तैयार की गई है कि झारखंड के गोड्डा स्थित 1600 मेगावाट के गोड्डा पावर प्रोजेक्ट और बांग्लादेश के लिए खास तौर पर तैयार किए गए ट्रांसमिशन लाइन को इस साल बांग्लादेश के विजय दिवस 16 दिसंबर 2022 तक शुरू करने की तैयारी की जा रही है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको अडानी पावर प्रोजेक्ट कितना बड़ा है इससे जुड़ी जानकारी पसंद आई होगी। अडानी पावर प्रोजेक्ट आज देश के लगभग सभी राज्यों में फैले हुए हैं और बिजली की सप्लाई कर रही है। यही वजह है कि आज गौतम अडानी एशिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में नंबर एक पर आ चुके हैं। लेकिन दोस्तों इसके लिए उन्हें काफी संघर्ष का सामना करना पड़ा है। हमने अपने यूट्यूब चैनल पर गौतम अडानी की सक्सेसफुल स्टोरी से जुड़ी एक वीडियो अपलोड की हुई है। उसमें हमने आपको गौतम अडानी जी के फर्श से अर्श तक का सफर तय करने के बारे में बताया हुआ है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तुरंत जाकर उस वीडियो को देख लें, क्योंकि इस वीडियो में आपको जो जानकारी मिलेगी वो आपके लिए किसी मोटिवेशन से कम नहीं है। धन्यवाद।